Gharelu upay में आपका स्वागत है और आज जो हम आपके लिए टॉपिक लेकर आए हैं, पेट्रोल पंप वाले इन तरीकों से देते हैं आपको धोखा। तो ऐसे कौन से तरीके हैं जिनसे आपको धोखा देते हैं, इसी के बारे में हम आज आपको बताने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। हमेशा रिज़र्व, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कौन से ऐसे तरीके हैं जिनसे आप पेट्रोल पंप पे अपने जेब को ढीले होने से बचा सकते हैं। सरकारी ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने शनिवार की रात पेट्रोल पंप और डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी कर दी और आईओसी के अनुसार पेट्रोल पंप का दाम ज़ीरो पॉइंट पेट्रोल का दाम ज़ीरो पॉइंट एट नाइन रुपये की प्रति लीटर बढ़ाया है, जबकि डीजल ने रुपये महंग जबकि डीजल ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स रुपये महँगा हुआ है। महँगे पेट्रोल के बाद अक्सर हर किसी को शिकायत रहती है कि पेट्रोल पंप पर उसे उसे तेल कम मिला है। कई बार जाने अनजाने में हमसे हमें से ज़्यादा लोग ने इस तरह का धोखा ज़रूर खाया होगा। हम आपको कुछ ऐसे ही कारण बताने वाले हैं जिसके चलते आप कई बार अपनी जेब को चपत लगाने से बचा सकते हैं। तो ऐस पहला जो तरीका है, हमेशा रिजर्व से पहले ही भरवाएँ पेट्रोल। बहुत कम लोग ही को ही पता है कि खाली टैंक में पेट्रोल भरने से नुकसान होता है। इसका कारण यह है कि जितना खाली आपका टैंक होगा उतनी ही हवा टैंक में मौजूद होगी। ऐसे में आप पेट्रोल भरवाते हैं तो हवा के कारण पेट्रोल की मात्रा कम मिलेगी, इसलिए कम से कम टैंक के, के रिजर्व तक आने का इंतज़ार नहीं करें। आधा टैंक हमेशा भरा रखें। पेट्रोल हमेशा डिजिटल मीटर वाले पंप पर ही भरवाएँ। दरअसल पुरानी पेट्रोल पंप मशीन पर काम पेट्रोल भरने की संभावनाएँ ज़्यादा रहती हैं, आप इसे पकड़ भी नहीं सकते हैं। यही कारण है कि देश में लगातार पुरानी पेट्रोल पंप मशीनों को हटाया जा रहा है और डिजिटल मीटर वाले पंप इंस्टॉल किए जा रहे हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि पेट्रोल भरने के समय मीटर बार-बार रुक जाता है, हालाँकि धीरे-धीरे करके उसी तरह आपको पेट्रोल दे दिया जाता है। जानकारी के मुताबिक बार-बार रुकने से आपको पेट्रोल का नुकसान होता है, इसलिए अगर किसी पेट्रोल पंप पर ऐसी मशीन है तो इस मशीन पर पेट्रोल भरने से बचें।
अधिकांश लोग जब अपनी कार में पेट्रोल डीजल भरवाते हैं तो गाड़ी से नीचे नहीं उतरते। इसका फ़ायदा उठाते हैं पेट्रोल कर्मी। पेट्रोल भरते समय कार से उतरें और मीटर के पास खड़े होकर सेल्सकर्मी के सारी गतिविधियों को देखें। हो सकता है कि आपको बातों में लगाकर पेट्रोल कम कर्मी ज़ीरो से ज़ीरो तो दिखाए, लेकिन मीटर को आपके द्वारा मंगाया गया पेट्रोल का मूल्य नहीं सेट करे। तो आजकल सभी पेट्रोल पंप पर डिजिटल मीटर होते हैं। इसमें आपकी ओर से मांगा गया पेट्रोल फिगर और मूल्य पहले ही भर दिया जाता है। तो इससे पेट्रोल कर्मी की मनमानी और चीटिंग करने की गुंजाइश कम हो जाती है। पेट्रोल पंप मशीन में जारी फिगर तो आपने देखा होगा, लेकिन रीडिंग स्टार्ट किस तरी फिगर से हुई? सीधे 10, 15, 20 से। मीटर का रीडिंग कम से कम तीन से स्टार्ट हो। अगर तीन से ज़्यादा अंक पर जंप हुआ तो समझो आप नुकसान ही उतना होगा। आपने पेट्रोल ऑर्डर किया और मीटर बेहद तेज़ चल रहा है तो समझिए गड़बड़ है। पेट्रोल कर्मी को मीटर की स्पीड नॉर्मल करने की कहें और हो सकता है तेज़ मीटर चलने से आपकी जेब कट रही हो। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप भी इन सभी जानकारियों को जान गए होंगे, जिससे आप अपने जेब को कटने से बच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताने या पूछना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर ले ताकि अब आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट जानकारी वाले न्यूज़ मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों।